हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सभी I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे तो दोस्तों बात करने जा रहे हैं सीरियल गुम है किसी के प्यार में के लेटेस्ट अपडेट्स के बारे में दोस्तों यहां पर रिपोर्टर ने एक दम से हालात बदल दिये जजबात बदल दिये सबके यानि कि जो सभी ने स्पीच दी थी अपनी इशान को लेकर इतनी बढ़िया सी वो तो उसने चापी ही नहीं अपने आर्टिकल में और उल्टा सीधा अपने आर्टिकल में उसने च सभी ऐसा बिल्कुल भी कुछ नहीं कर सकती और यहां पर जैसे ही रीवा ने आग लगाई मतलब कि रीवा की इतनी इंपोर्टेंट हो गई है उसके लिए कि जैसे ही उसने बोला इशान ने मान ली उसकी बात यानि कि सभी के उपर रत्ती भर भी यकीन नहीं है इशान को वहीं अगर दूसरे तो पर देखा जाये तो चिन्मे जो कि थोड़े ही समय से सभी को जानता है उसको फिर भी सभी पर यकीन है वो फिर भी आपर बोल रहा था कि सभी ऐसा बिल्कुल भी नहीं कर सकती तो दोस्तों मैंने आपको कल के वीडियो में ही बताया है कि चिन्मे का रोल अगर दिखा दिया तो इशान के रोल से दमदार लगने वाला है चिन्मे का रोल क्योंकि चिन्मे का रोल जो है दोस्तों बहुत ही जादा authentic acting लगती है आयूश अनंत सर की बिल्कुल original ऐसे लगता है कि वो acting कर ही नहीं रहे हो बिल्कुल authentic लगता है और बहुत ही दमदार character है उनका दोस्तों आने वाले episodes में आप लोग देखेंगे कि सवी जो है बिल्कुल पत्रकार से लड़ने वाली है अच्छे तरीके से यहाँ पर बिल्कुल उसको सुनाने वाली है क्योंकि ऐसा कुछ उसने बोला ही नहीं जो उसने चाप दिया और यहाँ पे दोस्तों इशान को भी का बर्डे सेलिब्रेट कर रहा है वो भी इतने दूमदांस है और वहां पर दोस्तों रीवा को बोल रहा है कि सवी का नाम मतलों यहां पर मूड स्पॉयल हो जाएगा मतलब क्या ही दोस्तों एकदम से सारा गिल्ट बिल्कुल धुल गया और फ्रस्ट्रेशन आ गई और और दोस्तों आप लोग अपने अपीनियंस मुझे कमेंट्स में जरूर शेयर किजिए कि इशान को रीवा की बात माननी चाहिए या नहीं जिस तरह से वो अभी मान रहा है तो दोस्तों बस यहीं तक था आज कहा हमारा वीडियो वीडियो अच्छा लगओ तो लाइक जरू किजिए थन्यवाद दोस्तों